तो दोस्तों कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे ही होंगे। तो स्वागत है आपका मेरे ब्लॉग चैनल पे। जैसा कि आपको पता है आज हम लोग आ चुके हैं, पता कैसे होगा, नहीं पता होगा आपको कि आज हम लोग आए हुए हैं थर्टी फर्स्ट मनाने के लिए ISKCON Noida. तो आज आप लोग हमारे साथ मनाइए थर्टी फर्स्ट। कल न्यू ईयर है 2024 की स्टार्ट होने वाली है। उससे पहले हम लोग आए हैं कान्हा जी के दर्शन करने के लिए। तो आपको अगर वीडियो पसंद आता है तो आप लोग इसको लाइक करें, कमेंट्स करें और अगर चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटे को दबा दे। घंटा दब जाना चाहिए, मुझे नहीं पता क्या भी करो आप, लेकिन दबा के जाओ। तो चलिए शुरू करते हैं अपने ब्लॉग को। तो फाइनली हम लोग आ चुके हैं ISKCON Noida, जो कि नोएडा में सबसे अच्छी जगह है घूमने के लिए और भगवान जी के दर्शन करने के लिए। तो हम लोगों ने अपना जूता सबमिट किया। जूता सबमिट करने के बाद हम लोग आगे की तरफ बढ़े, अपने iskcon temple की ओर बढ़ गए हैं दर्शन करने के लिए कान्हा जी के। न्यू ईयर से पहले बहुत ही इच्छा थी कि कान्हा जी के दर्शन हो जाए नए साल की शुरुआत करने से पहले। भगवान के साथ हम शुरुआत करेंगे अपने न्यू ईयर की, जो कि इससे बेस्ट क्या ही हो सकता है यार लाइफ में, कि आप हमेशा अपने कृष्णा के साथ रहो। तो अभी हम लोग प्रवेश द्वार पर पहुंच चुके हैं, गेट पे पहुंच गए, एंट्री कर ली हमने। यहाँ आप देखेंगे तो हमारा सुस्वागतम हो रहा है और स्वागत करवाते हुए हम थोड़ा सा उधर इधर गए उधर गए, देखा हमने कोई हमारे जान पहचान वाला मिल जाए, पर हमें कोई मिला ही नहीं। तो क्या करें हम, वो वॉक करते करते ऊपर मंदिर की तरफ चढ़ गए। तो यहाँ लेफ्ट हैंड साइड में स्नैक्स है, अगर आपको भूख लग रही है तो आप यहाँ पे खा सकते हैं। सात्विक स्नैक्स मिलता है जिसमें प्याज लहसुन नहीं होता। और सामने म्यूजियम है कृष्णा एक्सपो, जो कि बहुत ही प्यारा है, बहुत ही अच्छा है। उसके अंदर कैमरा अलाउड नहीं है, वरना मैं दिखाता आपको कितना अच्छा है। और फाइनली हम लोग आ चुके हैं टेम्पल हॉल में, जहाँ पे है हमारे कान्हा जी। तो फाइनली कान्हा जी के दर्शन किए। बहुत भीड़ थी आज, बहुत सारे लोग आए हुए थे आज टेम्पल में। ऊपर से आपको व्यू दिखाता हूँ कितना प्यारा लग रहा है। सेक्टर 33 के हाईवे के बगल में है ये, तो हाईवे भी दिखता है टेम्पल से, बहुत ही मस्त लुक आता है, मतलब बहुत ही अच्छा व्यू है यहाँ से, काफ़ी मज़ा आएगा आप लोगों को। आइए फिर वापस से हम वो व्यू लेके वापस आ गए टेम्पल हॉल में और दोबारा से हमने किया कान्हा जी के दर्शन। तो हमारे कान्हा जी बहुत ही प्यारे लग रहे थे, टेम्पल को भी बहुत अच्छा सजाया गया था। और राधा रानी की तो बात ही जुदा है, राधा रानी तो बहुत ही प्यारी लग रही थी, बहुत ज़्यादा, मतलब मनमोहक व्यू है। बहुत सारे लोग आए हुए थे दर्शन करने के लिए, बहुत भीड़ थी इस्कॉन के अंदर, मतलब काफ़ी ज़्यादा भीड़ थी। मैंने सोचा नहीं था कि इतने सारे लोग आएंगे, बट आए थे तो बहुत अच्छी बात है। लोगों के अंदर सनातन धर्म के प्रति इतना आकर्षण बढ़ रहा है, ये तो बहुत ही अच्छी बात है हमारे देश के लिए। और तो टेम्पल में आज काफ़ी ज़्यादा भीड़ थी, काफ़ी सारे लोग आए हुए थे, बहुत सारे लोग आए हुए थे और व्यू भी बहुत प्यारा लग रहा था। दुल्हन की तरह सजा गया है ISKCON Noida को। और यहाँ पे आप इस्कॉन मंदिर के व्हाट्सएप ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं। वापस से हम अंदर आते हैं, अंदर की तरफ आप देखेंगे बहुत सारे लोग दर्शन कर रहे हैं और बहुत सारे लोग बैठे हुए हैं। काफ़ी ज़्यादा भीड़ है यहाँ पे, काफ़ी लोग आए हुए हैं आज, मतलब सब कीर्तन कर रहे हैं, भगवान श्री कृष्ण का नाम ले रहे हैं, हरे कृष्ण महामंत्र का जप कर रहे हैं। बहुत ही खुश हैं सब लोग, बहुत ही अच्छा लग रहा है सभी को। हालांकि अच्छा ही लगेगा, भगवान के मंदिर में बैठे हुए हैं।
तो आप लोग भी आइए, भगवान के दर्शन कीजिए, भगवान का आशीर्वाद लेके न्यू ईयर की स्टार्ट कीजिए। न्यू ईयर आपका भी बहुत बढ़िया जाएगा, बहुत ही अच्छा रहेगा आपके लिए। तो फाइनली हम लोग टेंपल से बाहर आ गए और हम लोग आगे की ओर बढ़ते हुए, तो आगे मैं दिखाऊंगा आपको इस्कॉन का matchless gift shop, book store, बाकी सारी चीज़ें दिखाऊंगा। तो चलिए चलते हैं मैचलेस गिफ्ट शॉप में। इसके अंदर आ गया मैं। यहाँ पे देखेंगे आपको, आपको प्यारे प्यारे कान्हा जी के पोस्टर्स मिल जाएंगे, फ्रेम, फ़ोटो फ्रेम वगैरह मिल जाएगा। और धोती कुर्ता लेना चाहते हैं धोती कुर्ता मिल जाएगा। बाकी आपको अगरबत्ती, धूप, ये सारी चीज़ें मिल जाएगी इसके अंदर। बहुत बड़ा स्टोर तो नहीं है ये, लेकिन है अच्छा खासा स्टोर है, ठीक ठाक सा स्टोर है। यहाँ पे लोग सामान की बिलिंग कराते हुए यहाँ पे कान्हा जी के पोशाक, लड्डू गोपाल जी के पोशाक वगैरह रखे हुए थे। थोड़ा सा आगे आएंगे तो आपको कुछ चीज़ें दिखेगी। उसी बीच आपको दिखेगा श्रीमद् भगवत गीता, जो कि बहुत ही प्यारा है और आपको ज़रूर पढ़ना चाहिए। अर्जुन और भगवत गीता की बात आई, अर्जुन और श्री कृष्ण को कैसे भूल सकते हैं आप। तो इसके दर्शन करके हम फिर आगे गए बुक स्टोर में। बुक स्टोर में आपको गीता का एक पैरामीटर दिखेगा, उसके बगल में छोटे छोटे बच्चों के लिए प्यारी प्यारी किताबें दिखेगी। फिर थोड़ा सा आगे जाएंगे, बुक स्टोर भी बहुत बड़ा है, बहुत मज़ा आएगा आपको, बहुत ही अच्छा लगने वाला है। आप लोग ज़रूर आइए ISKCON Noida और इन्जॉय कीजिए अपना न्यू ईयर। तो काफ़ी टाइम हो गया, बाहर आ गया मैं दर्शन करके, कीर्तन करके, बहुत ही मज़ा आया मेरे को। उम्मीद करता हूँ आपको भी इस ब्लॉग में मज़ा आया होगा। अगर आप लोग यहाँ आना चाहते हैं तो यहाँ का नियरेस्ट मेट्रो स्टेशन है नोएडा सिटी सेंटर, वहाँ से दस रुपये लेगा ई रिक्शा वाला और सीधा मंदिर के गेट पे छोड़ेगा। इधर उधर जाने की ज़रूरत ही नहीं। अगर आप लोग अपने व्हीकल से आते हैं तो नोएडा सेक्टर 33 में आ सकते हैं। आरटीओ ऑफिस के बगल में है ये इस्कॉन टेम्पल, यहाँ पे आइए, दर्शन कीजिए। सुबह साढ़े चार बजे मंदिर खुल जाता है और बारह बजे तक खुला रहता है, शाम को चार बजे खुलता है, फिर साढ़े नौ बजे तक, ओ, साढ़े आठ बजे तक खुला रहता है। तो आप लोग भी आइए, दर्शन कीजिए, एंजॉय कीजिए। बहुत ही मस्त न्यू ईयर जाने वाला। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे साथ जुड़िए ना। जुड़ने में पैसे थोड़ी लग रहे हैं, जुड़िए, मज़ा आएगा आपको। तो आखिर में आप सभी को हैप्पी न्यू ईयर 2024। उम्मीद करता हूँ आप लोगों का ये नया साल बहुत ही शुभ जाएगा।